Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए फिर से नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है वेल नोन प्लेटफॉर्म dataforce की तरफ से। तो dataforce क्या है? dataforce एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, ग्लोबल प्लेटफॉर्म है जो वेरियस कंट्रीज़ के लिए, वेरियस प्रोफाइल के लिए हायरिंग करता है, ठीक है। यहाँ पे आपको part time, full time, flexible हर तरीके की अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल जाएगी, ठीक है। टाइम टू टाइम यहाँ पे वैकेंसीज आउट होती रहती है। वेरियस कंट्रीज़ के लिए आप लोग चेकआउट कर सकते हो। सबसे अच्छा काम आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ये इनके रिक्रूटर्स हैं, ठीक है। सबसे अच्छा काम आप यहाँ पे ये कर सकते हो कि यहाँ पे अपना आप रजिस्ट्रेशन कर लो, ठीक है। जब जैसे भी कोई जॉब, कोई ओपनिंग्स आती है इंडिया के लिए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसके अलावा अभी करंटली जिन पोस्ट के लिए हायरिंग हो रही है वो मैं आपको शो कर देती हूँ। आपको जिसमें भी इंटरेस्ट हो आप अप्लाई कर देना। कोई एक जॉब मैं ओपन करके आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये सारी ओपनिंग्स है जो कि वर्ल्ड वाइड है, ठीक है। अभी चलिए हम लोग इंडिया की ओपन करते हैं, जस्ट अ मिनट। ओके, तो यहाँ से हम लोग इसको ओपन करेंगे इंडिया के लिए, शॉर्ट लिस्ट करते हैं ये यहाँ से, ठीक है। ऑल कंट्रीज़ में यहाँ पे फ़िल्टर लगाएंगे इंडिया, यस, ठीक है। बाकी चीज़ें ऑल ऑटोमेटिकली फ़िल्टर ही है यहाँ पे, जो कि ऑन साइट रिमोट जॉब में कर देती हूँ, या मैं दोनों ही आपको दिखा देती हूँ। अगर आपकी आ, ये भी हो सकता है कि जो ऑन साइट जॉब है आप वहाँ को बिलोंग करते हो, तो दोनों ही पर मैं टिक कर देती हूँ, ठीक है। लैंग्वेज तो वैसे मैंने जितना देखा यहाँ पे इंग्लिश के लिए ही है, ठीक है। ओके, तो ये देखिए फ़िल्टर लगा के मैंने जॉब यहाँ पे आ, मैंने सर्च कर ली है, इंडिया के लिए है। ऑल सिटीज़ मैंने सेलेक्ट किया है, रिमोट एंड ऑन साइट दोनों जॉब मैंने सेलेक्ट किया है। लैंग्वेज यहाँ पे इंग्लिश है, और भी जो है वो आपके लाइक की नहीं, because Europe वगैरह साइड की जैसे डिफरेंट डिफरेंट सी लैंग्वेज है, ठीक है। हिंदी नहीं है, ठीक है, इंग्लिश ही है, तो मैंने इंग्लिश यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पे इंडिया के लिए किन किन पोस्ट के लिए हायरिंग हो रही है, कौन सी रिमोट जॉब है, कौन सी ऑन साइट जॉब है, ठीक है। ये मैं आपको डिटेल बता देती हूँ। AI project manager general AI Pune और चेन्नई इंडिया, तो ये पुणे पुणे से आउट हुई है, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो भी टेक्निकल बैकग्राउंड के हैं या टेक्निकल फील्ड में जाना चाहते हैं उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और आज की डेट पे तो क्वालिफिकेशन भी आपकी टेक्निकल नहीं मांगी जाती है, ठीक है, because आपकी ट्रेनिंग होती है और एआई वगैरह ऐसी फील्ड है जिसमें नए सिरे से सिखाना पड़ता है, ठीक है। ये देखिए ये है, चलिए इसमें क्वालिफिकेशन देख लेते हैं ओपन करके, फिर बाकी डिटेल्स चेकआउट करते हैं और कौन कौन सी वैकेंसीज है। हम्म, ये रिक्वायरमेंट में क्वालिफिकेशन मैं सीधे बस देखना चाह रही हूँ। प्रेफर्ड रोल रिक्वायरमेंट वो we are okay. Role requirements bachelor's degree in relevant field computer science, information technology technology और सिमिलर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अगर आपके पास बीसीए हो, बीएससी कंप्यूटर साइंस हो, ठीक है, और सिमिलर की भी बात करें कि तो अगर आप डिप्लोमा भी अगर आपने कर रखा है, ठीक है, आईटी से कुछ डिप्लोमा कर रखा है, कंप्यूटर से कुछ डिप्लोमा कर रखा है, तो भी आप एक बार ट्राई कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने ओ लेवल वगैरह भी कर रखा है तो भी आप एक बार चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। या आपने कोई डिप्लोमा कर रखा है अलग से तो भी आप इसमें एक बार ट्राई कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे और सिमिलर दे रखा है, ठीक है। Three plus years relevant project management experience और experience in other roles with similar responsibilities, ठीक है। तो अगर आपके पास कुछ ऐसा एक्सपीरियंस है तीन साल से ऊपर का जिसमें आपने सिमिलर रोल पे काम किया है या other roles with similar responsibility, या कोई आपका अदर रोल रहा है लेकिन आपका सिमिलर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रही है, कहीं आपने टेक्निकल पे काम किया है, ठीक है, आईटी से रिलेटेड वर्क किया है, ठीक है, सॉफ्टवेयर पे काम किया है, ठीक है, तो भी आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे कोई ऐसे पर्टिकुलर क्वालिफिकेशन, पर्टिकुलर एक्सपीरियंस नहीं दे रखा है, ठीक है। आई आईटी से रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड अगर आपने कुछ काम किया है, कोई क्वालिफिकेशन है आपकी, अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो बाकी चीज़ें मैं नहीं ओपन करके दिख, सारी डिटेल्स दिखा रही हूँ बिकॉज बहुत सारी है, ठीक है। दूसरी जैसे हेल्प किया जाती है लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेटर, तो ये सारी भी पोस्ट इंडिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती है लॉजिस्टिक वगैरह की, ठीक है, बिकॉज इसमें आपका जनरल क्वालिफिकेशन के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देती हूँ, रुकिए, पूरा मैं नहीं दिखाऊंगी, सिर्फ क्वालिफिकेशन बता देती हूँ आपको। देखिए इसकी जो लोकेशन है वो पुणे के लिए है, फुल टाइम जॉब आपकी रहने वाली है, ठीक है। Engagement model employment, start date immediately, तो ये भी बहुत अच्छा है कि इमीडिएटली स्टार्ट डेट है, ठीक है, ऐसा नहीं कि अप्लाई करके दो दो तीन तीन महीने बाद आपको रिवर्ट आ रहा है, ठीक है। जॉब डिस्क्रिप्शन लॉजिस्टिक से रिलेटेड होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए चेकआउट कर लेते हैं क्वालिफिकेशन। मिनिमम बैचलर्स डिग्री और its equivalent in a relevant field, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया है कि आप anygraduate कैन अप्लाई, ठीक है, कुछ भी आपने ग्रेजुएशन कर रहा किसी भी सब्जेक्ट से, यहाँ तक कि इन्होंने ये भी दे रखा है और इट्स इक्वलेंट, ठीक है, इन अ रेलिवेंट फील्ड। तो या तो आप ग्रेजुएट हो या इसके इक्वलेंट हो, तो equivalent I don't think India में ग्रेजुएशन के लेवल का कुछ है। आपने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से कर रखा है, अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब है three plus years relevant experience और experience in other roles with similar responsibilities. तो तीन साल से अधिक का आपके पास कुछ भी एक्सपीरियंस होना चाहिए, या तो उसी रोल पर हो, जैसे कि आपने कोरियर का वर्क किया है, कोरियर में बैक ऑफिस का वर्क किया है, मतलब कुछ भी लॉजिस्टिक कंपनी से रिलेटेड कुछ काम किया है, या जैसे कि किसी अदर कंपनी में सपोज कि आपने ई कॉमर्स कंपनी में काम किया है लेकिन वहाँ पे भी आपको लॉजिस्टिक की थोड़ी बहुत जानकारी है, आपके कोऑर्डिनेशन में ऐसा कुछ लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड आपने वर्क किया है, ठीक है। कॉलिंग का ही इवन अगर आपने, आपने काम किया है, ठीक है, लॉजिस्टिक कंपनी में इवन आपने कॉलिंग का काम किया है या आपने एज अ राइडर वर्क किया है, कुछ भी वर्क किया है लॉजिस्टिक कंपनी में, आप यहाँ पे ज़रूर से अप्लाई कर सकते हो। किसी और फील्ड में भी हो, अगर आप सेल्स में हो, कस्टमर सपोर्ट में, तो भी आप इसमें चेकआउट कर सकते हो, ठीक है, बिकॉज समटाइम्स ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उसी फील्ड का आपका एक्सपीरियंस हो तभी रखें, आपका किसी और फील्ड का भी एक्सपीरियंस होता है तो भी वो रख लेते हैं, ठीक है। फ्रेशर हो तो भी आप ट्राई कर सकते हो, बट यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है एक्सपीरियंस, तो अगर आपके पास थ्री प्लस ईयर्स का नहीं भी है तो सम एक्सपीरियंस तो यहाँ पे आई थिंक मांगा ही जाएगा, ठीक है। चलिए ये मैंने आपको दो जॉब्स बता दी, बाकी सारी डिटेल्स आप देख लीजिएगा। अब बताते हैं प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर पुणे इंडिया, ये भी काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है because this is remote job और पुणे इंडिया से हायरिंग हो रही तो आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो बिकॉज रिमोट जॉब है, ठीक है। चलिए मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। देखिए मैं सिर्फ सभी आपको सिर्फ सभी का क्वालिफिकेशन दिखा रही हूँ, ठीक है, क्योंकि काफ़ी जॉब है, ठीक है। किसी एक जॉब के बारे में सिर्फ बताना ठीक नहीं रहेगा, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा सा आपको बता देती हूँ ताकि आपको जिसमें इंटरेस्ट हो आप उसमें अप्लाई कर सको, ठीक है। ऑन साइट जॉब है ये आपकी प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर, तो पोस्ट भी बहुत ही बेहतरीन है। मंडे टू फ्राइडे आपका वर्क रहने वाला है, सैटरडे संडे ऑफ रहेगा। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। Engagement model employment, permanent remote job आपकी, नहीं परमानेंट जॉब रहने वाली, रिमोट नहीं है, ऑन साइट है, परमानेंट जॉब रहने वाली है, ठीक है। तो जहाँ परमानेंट जॉब होती है वहाँ पे आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी मिलती है, जो भी बाहर की कंपनियाँ होती हैं बहुत तरीके की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती हैं। इवन आपको इंश्योरेंस है, पीएफ है, family insurance, health insurance, medical insurance, छुट्टियाँ, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। Start date as soon as possible, तो जल्द से जल्द अप्लाई करो क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। और लोग चैनल देखते ही अप्लाई कर देते हैं और इस वजह से बहुत से लोगों का रिवर्ट नहीं आ पाता है। जो भी लोग शुरू में अप्लाई करते हैं वो उनका मतलब सिलेक्शन होता है। हालांकि ये सब ऐसे प्लेटफॉर्म है जिसमें हायरिंग होती ही रहती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें बैचलर्स डिग्री और equivalent professional working proficiency in English, ठीक है। तो आप किसी भी सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन किया हो अप्लाई कर सकते हो, कुछ भी एक्सपीरियंस की बात नहीं कह रखी है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने कह रखा है कि इंग्लिश आपके प्रोफेशनल लेवल की होनी चाहिए, ठीक है, मतलब हाँ अच्छी इंग्लिश होनी चाहिए, आप इंग्लिश में वर्क कर सको, इतनी आपकी इंग्लिश होनी चाहिए, ठीक है। रिक्वायर्ड स्किल्स दे रखी है, <clears throat> कम्युनिकेशन वगैरह है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है, ठीक है, strong written and verbal communication, ये सारी चीज़ें जो जनरली मांगी जाती है। रिस्पॉन्सिबिलिटी है reviewing and verifying data inputs by other team members और एक्सटर्नल सोर्सेज। बाकी डिटेल्स आप देख लीजिएगा। कोऑर्डिनेटर का जनरली वर्क ये होता है कि काम को करवाना, ठीक है, जो मेन आपके सपोज की मैनेजमेंट है वहाँ से वहाँ का जो भी टास्क है वो जो भी वर्कर्स हैं उन तक आपको कन्वे करना, ठीक है, कि क्या-क्या काम होना है, ठीक है, काम करवाना रहता है कोऑर्डिनेटर को। कोऑर्डिनेटर का काम जो होता है वो मीडिएटर का वर्क होता है, ठीक है। तो जो रूल्स, जो वर्क, जो टास्क निकलते हैं ऊपर से, वो आपको जो, जो अंडर में जो भी आपके अंडर में नहीं, कंपनी के अंडर में जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको बताना होता है कि क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो फॉरवर्ड करनी रहती है। तो आपका मीडिएटर का वर्क रहता है, कोऑर्डिनेटर का। तो बहुत ही अच्छी प्रोफाइल रहती है ये। उस हिसाब से इन्होंने एक्सपीरियंस वगैरह नहीं मांगा है, तो ये तो मैं कहूँगी बेस्ट है जितनी मैंने अभी तक देखी, ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी है बिकॉज रिमोट जॉब है, एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, सिंपल से बहुत स्किल्स मांगी गई है, एम एस एक्सेल है, कम्युनिकेशन है, इंग्लिश की आपकी प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, प्रोफेशनल लेवल की होनी चाहिए और बैचलर डिग्री बहुत ही सिंपल सी क्वालिफिकेशन मांगी है, जबकि पोस्ट आपकी सबसे बेहतरीन है, ठीक है। और ये आपकी, सॉरी मैंने बार बार इसको मैं रिमोट कह रही हूँ, ये आप, अच्छा हाँ ये रिमोट ही है, yes, on site in Pune. देखिए यहाँ पे इन्होंने वर्क लोकेशन दे रखा है कि ऑन साइट इन पुणे, जबकि यहाँ पे दे रखा है रिमोट, ठीक है। तो ये आपकी रिमोट जॉब ही रहने वाली है क्योंकि यहाँ पे इन्होंने ऊपर रिमोट जॉब दे रखा है, ठीक है। पुणे से, पुणे में देखिए इनका हायरिंग ऑफिस होगा, ठीक है, इनका हेड ऑफिस हो सकता है, दैट्स वाई पुणे में इनकी ऑन साइट होगी, जबकि आप बाहर से भी इसको कर सकते हो। जैसे कि आप देखते हो आजकल हाइब्रिड जॉब होती है ना, कि आप मतलब आपको समटाइम्स ऑफिस भी जाना पड़ता है और आपको वर्क, बाकी आपका काम जो रहता है वो वर्क फ्रॉम होम रहता है। तो कुछ ऐसा हो सकता है बिकॉज यहाँ पे इन्होंने ऑन साइट इन पुणे दे रखा है, जबकि ऊपर आप देख पा रहे हो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के नीचे ये रिमोट जॉब है, ठीक है। तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो बिकॉज इन्होंने साफ दे रखा है कि दिस इज़ रिमोट जॉब. तो इसका हायरिंग ऑफिस पुणे में हो सकता है और वहाँ पे इनकी ऑन साइट होगा और बाकी एज रिमोट जॉब भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी प्रोफाइल थी। ओके, तो देखिए यहाँ पे ऊपर भी इन्होंने रिमोट जॉब ही दे रखा है, ये आप देख पा रहे हो, ठीक है, रिमोट जॉब। अब चलिए दूसरी है data contributor remote in India, ठीक है। ये मैंने ओपन करके देखी थी, इसमें थोड़ा सा फ़ोटोज़ वगैरह कुछ इनको देने हैं, थोड़ा ये ए आई, ए आई से रिलेटेड है, ठीक है। ये भी थोड़ा सा नया सा वर्क है, इसमें आपको डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा चेकआउट करना होगा कि क्या एक्चुअली वो ये वर्क रहने वाला है, ठीक है। सैलरी वगैरह काफ़ी बढ़िया है और जो लोग थोड़ा सा ट्रेंडी जॉब सर्च करना चाहते हैं ना, देख करना चाहते हैं, जैसे कि आजकल जो न्यू जनरेशन है थोड़ा सा ट्रेंडी वर्क करना चाहती है, ठीक है, ट्रेडिशनल ना छोड़ के कुछ ट्रेंडी करना चाहती है, क्योंकि वो चाहती है कि अर्निंग ज़्यादा हो और उनको एफर्ट कम करना पड़े, मतलब लेबर कम ना हो, एकदम नौकरी की तरह से नौकरी ना करना पड़े, बल्कि उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिले, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे उनको बहुत चीज़ें सीखने को मिलेगी, ठीक है। एलिजिबिलिटी की बात किया जाए तो age and location participants must be 18 और older and residing in India, 18 साल से ऊपर के हो, ठीक है। और क्वालिफिकेशन वगैरह की कोई बात नहीं कह रखी है यहाँ पे। आईफोन फ़ोटोज़, लाइव फ़ोटोज़ और video, your library must contain media captured on an iPhone, time span minimum two years of photos, live photos. तो ये कुछ फ़ोटोज़ और वीडियो से रिलेटेड, कुछ आई ए से रिलेटेड, ए आई से रिलेटेड आपका कुछ वर्क रहने वाला है, जो आजकल के टीनेजर्स को ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, जो आजकल की जो जनरेशन उसको ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, तो उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि वो अभी से अगर ये सारी चीज़ें सीख लेते हैं ना, तो आगे उनको काम आएगा, इन्हीं सारी चीज़ों को वो अपना करियर बना सकते हैं, क्योंकि इंडिया में क्या है कि ये सारी चीज़ें अभी इतना ज़्यादा यूज़ टू हम लोग नहीं हुए हैं, अभी हम लोग को इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं है, जबकि ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिमांड में है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी है अपॉर्चुनिटी, आप इसमें ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इसमें कुछ भी क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस का कुछ भी नहीं मांगा गया है, आप इसमें चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर इंडिया, तो जैसे एक प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर ये पुणे वाला था, वैसे ही ये दिल्ली से है, ये पुणे के ऑफिस से रिमोट जॉब, ये दिल्ली के ऑफिस से रिमोट जॉब है। तो आपको जो भी आपके नियरेस्ट जो पड़े आप वहाँ से अप्लाई करके देख सकते हो, ठीक है। अगर आप उत्तर प्रदेश साइड पे आते हो, ठीक है, नॉर्थ साइड पे आते हो, तो आप दिल्ली में अप्लाई कर सकते हो। अगर साउथ को बिलोंग करते हो तो आप पुणे से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। चलिए, ये वही पोस्ट है, इसको मुझे नहीं लगता कि दोबारा ओपन करने की ज़रूरत है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी। चलिए मैं ओपन कर ही देती हूँ एक बार, जब सारी ओपन की तो इसको क्यों मैं छोड़ दूँ। ओके ठीक है, जस्ट अ मिनट। तो ये वैसे ही प्रोफाइल है जैसे मैंने अभी आपको एक पुणे वाली ओपन करके बताई थी। Just minute, I think this is different task. ये आपकी टास्क बेस्ड रहने वाली है। ये है प्रोजेक्ट कंट्रीब्यूटर इंडिया, दिल्ली से है, टास्क बेस्ड रहने वाली है, आपको टास्क मिलेंगे। ये 18 प्लस ईयर्स आपकी होनी चाहिए और रेसिडेंट ऑफ इंडिया होनी चाहिए, फ्लुएंट इन इंग्लिश है, स्मार्टफोन होना चाहिए, have access to a car with AC, no driving is required. तो कार और एसी की इन्होंने शायद ये फोटो वगैरह से रिलेटेड है, इसलिए हो सकता है ये मांग रहे हो, मैं नहीं कह सकती। Have access to indoor parking, तो कुछ थोड़ी डिफरेंट सी है। आप इसको अगर एक्सपीरियंस के पर्पज़ से या चेकआउट करने के पर्पज़ से आप कर सकते हो, क्योंकि नई नई चीज़ें जानते रहना चाहिए, ठीक है। और ख़ास तौर से जो अब जो जनरेशन आ रही है, जो यूथ है, तो उनको तो नई चीज़ें ख़ास तौर से चेकआउट करते रहना चाहिए ताकि आप पिछड़ने ना पाओ। तो आप देख सक सोच मतलब अप्लाई कर सकते हो कम से कम ये देखने के लिए कि क्या एक्चुअली ये वर्क है, क्या आपको काम करना है। अगर आपको लगता है कि काम अच्छा आप कर सकते हो, नहीं समझ में आता है, आप छोड़ सकते हो, ठीक है। तो थोड़ी सी डिफरेंट, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता सकती हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्होंने डिस्क्रिप्शन भी नहीं दे रखा है। जिन्होंने जिसमें डिस्क्रिप्शन दे रखा था, जो एक प्रॉपर जो जॉब होती है उसकी डिटेल्स मैंने आपको दे दी है। जो कुछ एक दो अलग से है, जैसे कि आप फ़ोटोज़ से रिलेटेड है ना, वीडियोज़ से रिलेटेड है, तो वो मुझे कम क्लियर है, उसमें डिस्क्रिप्शन में भी बहुत ज़्यादा इन्होंने नहीं दे रखा है। आप उसको चेकआउट करना, एक्सपीरियंस के पर्पज़ से या देखने के पर्पज़ से क्या जॉब है, आप उसमें अप्लाई कर सकते हो, नो इशू। बाकी की जॉब जो है लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेटर, ये बढ़िया है। एआई प्रोजेक्ट मैनेजर, ये भी काफ़ी अच्छी जॉब है। और प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर, ये सबसे अच्छी प्रोफाइल मुझे लगी जितनी मैंने देखी, ठीक है। सो, इसका अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, और आप ये भी काम कर सकते हो ना, इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, ठीक है।
रजिस्ट्रेशन कर लो तो जैसे भी ओपनिंग्स आती है ना तो आप वहाँ पे अप्लाई कर देना, ठीक है। रुकिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पे भी आपको ऑप्शन दिखेगा रजिस्ट्रेशन का, जस्ट अ मिनट, ये रजिस्टर नाउ, ठीक है। Join the dataforce community, work independently from home and with flexible work hours, ठीक है। तो देखिए टास्क है, जॉब है, part time, full time, flexible, हर तरह की इसमें ओपनिंग्स आती रहती है। तो आप यहाँ पर रजिस्टर कर दो, जैसे भी ओपनिंग्स आएगी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, मेल मिलेगा, आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सो, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज मैं ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। Thanks for watching my channel, bye bye.